Hello everyone, welcome to ias point. हम लोग यहाँ पे अपना जो चैप्टर हमारा सिक्स है, इसमें बात कर रहे थे हमारी आपराधिक न्याय प्रणाली, ठीक है। तो इसमें जो पहला पार्ट था उसमें हमने समझा, मतलब इसके कुछ कीवर्ड्स थे, और इसके बाद हमने समझा कि इसके अंतर्गत पढ़ना क्या-क्या है। तो ये आपका टाइटल ही देख के आपको पता चल रहा होगा कि हमको क्या-क्या बातें यहाँ पे जाननी है, ठीक है। हमारी आपराधिक न्याय प्रणाली, यानी कि जो भी अपराध होते हैं किसी के द्वारा किए जाते हैं, उनकी न्याय प्रणाली, न्याय व्यवस्था कैसी होती है, उसके बारे में हम लोग इसमें समझने वाले हैं। तो ज़्यादातर यहाँ पे पूरा आपको चित्रपट कथा के माध्यम से ही समझाया गया है। तो इसमें दिखाया गया है कि मुंबई में एक मकान में श्रीमती शिंदे तैयार हो रही हैं, पिछले एक घंटे से वे गले का हार ढूंढ रही हैं, ठीक है। यानी कि मुंबई इनका घर है, जहाँ कहाँ जहाँ मतलब कहीं भी हो सकता है, ठीक है। एक एग्जाम्पल के लिए इसमें बताया गया है कि मुंबई के एक मकान में वो क्या करती हैं, श्रीमती शिंदे तैयार हो रही थी और अपना क्या कर रही थी, एक गले का हार ढूंढ रही थी, ठीक है। काफ़ी लंबे टाइम से ढूंढ रही थी। मुझे पक्का पता है कि यहीं रखा था, कहाँ गया। अब ये जो हार देख रही थी, ये क्या बोल रही हैं कि मुझे पक्का पता था, तो अब इनका हार कहीं गुम गया, ठीक है। और इनको बिल्कुल इतने कॉन्फिडेंस से बोल रहे हैं कि मुझे पक्का पता था कि मेरा हार यहीं कहीं रखा है। उसके बाद होता क्या है कि यहाँ पे यदि हम बात करें, जल्दी करो भाई, हमें देर हो रही है, आ, हमें देर हो रही है शादी के समारोह में जाने के लिए, ठीक है। उनके हस्बैंड कहते हैं जल्दी करो, आप तैयार हो जाओ जल्दी से, हमको देर हो रही है, शादी के, के कोई मैरिज के उसमें जा रहे थे फंक्शंस में, तो ये बोल रहे हैं कि जल्दी से करो, मुझे देर हो रही है। अब ये लेडीज़ जो हैं वो क्या बोलती हैं, मुझे मेरी सोने की जंजीर नहीं मिल रही है, दराज में भी आ, नहीं है, मुझे लगता है शांति ने मेरा हार चुरा लिया है, मेरे कमरे में सफाई करते हुए वह ज़्यादा ही समय लगाती है, ठीक है। यानी कि ये क्या बोल रही हैं कि मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने दराज में भी देख लिया, हर जगह देख लिया, हार नहीं है। यानी शांति जो महिला उनके घर में काम करती थी, ठीक है, तो वो ये बोल रही हैं कि लगता है मुझे कि उसने ही मेरा हार चुरा लिया है। ये पूरा जो अभी पढ़ रहे हैं हम ये केस को थोड़ा अच्छे से सुनिएगा, ठीक है। उसके बाद हम किसी एक अच्छे निर्णय पे आने वाले हैं। तो यहाँ पे उनका शांति नामक महिला, मतलब ये शक कर रही हैं अभी, ठीक है, अभी कोई क्लियर नहीं हुआ कि हार कहाँ गया है। उसके बाद होता क्या है कि शांति हेम्ब्रम पिछले तीन साल से इस मकान में काम कर रही है। जो शांति नाम की वो महिला है वो पिछले तीन साल से इसी मकान में काम कर रही है, ठीक है। ये महिला क्या बोलती हैं, दैट मीन्स मालकिन जो है घर की, बोलती है शांति क्या अब तुम चोरी भी करने लगी हो, और वो भी सोने का हार। अपना बक्सा लाओ, मैं अभी तलाशी लूँगी। हमने पुलिस को बुला लिया है, अगर तुमने हार लिया है तो अभी लौटा दो, ठीक है। तो ये शांति मतलब ये मालकिन ऐसा बोलती हैं इस महिला से, तो ये शांति नाम की लड़की बोलती है या कि जो भी महिला है बोलती नहीं मैडम मैंने चोरी नहीं की है, ठीक है। यानी कि ये इस पे चोरी का इल्ज़ाम लगा रही हैं और ये बोल रही है कि मैंने चोरी नहीं की है। उसके बाद क्या होता है कि शिंदे साहब शांति के बक्से की तलाशी लेते हैं, जिसमें एक लिफाफे में दस हजार रुपये मिलते हैं। वह शांति पर चिल्लाने लगते हैं। उन्हें यकीन हो जाता है कि शांति ने हार बेच दिया है और यह उसी का पैसा है, ठीक है। यानी कि शांति के बक्से में क्या है, उनको टेन थाउजेंड रुपए मिलते हैं, जो जिससे वो शिंदे साहब जो थे वो क्या होता है मतलब उनको पूरा यकीन हो जाता है कि शांति ने क्या किया, हार को लिया और बड़ी चालाकी से हार को ले जाके बेच दिया और उसके बाद ये पैसे इसने रखे हैं, ठीक है। अभी मामला कोई क्लियर नहीं हुआ, यहाँ पे शक के दायरे पे ये सभी लोग चल रहे हैं कि शांति ने ही शायद लिया हो, हार को बेचा होगा, पैसा ला के रखा होगा। हो सकता है कि शांति आ, कभी मतलब अपनी तनख्वाह से पैसा बचा बचा के रखती रही होगी, लेकिन अब इनका हार चोरी गया है तो ये ऐसी शंका करती है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या कि रियल घटना क्या थी। उसके बाद होता क्या है, ये शांति बोलती साहब मेरा भाई और मैं पिछले साल भर में पैसे जमा कर रहे हैं, हम गांव लौटकर एक बैल खरीदना चाहते हैं, मैडम मैं बेगुनाह हूँ, ठीक है। ये लड़की क्या बोल रही है, ये महिला, कि मैं और मेरा भाई जो है वो साल भर से पैसे जमा कर रहे हैं, यानी पैसे इकट्ठा कर करके रख रहे हैं, तो किसी बैंक अकाउंट में ना डाल के अपने पास ही रख रहे हैं। जो भी हमारे आमदनी से थोड़ा बहुत बचता है हमारे खर्चे से, तो उसको हम लोग क्या कर रहे हैं, रख रहे हैं अपने पास, और मैंने कोई चोरी नहीं की है, मैं बेगुनाह हूँ। बेगुनाह का मतलब है कि जिसका कोई भी गुनाह ना हो, ठीक है। लेकिन उसके बाद हमेशा होता क्या है कि अमीरों के घर में यदि कोई है तो गरीब ही फंसता है, भले ही वो बहुत ही ईमानदार हो, लेकिन शक उस पे ही किया जाता है। अब इसमें आगे की बात की गई है, मिस्टर शिंदे थाने पहुंच जाते हैं। ये जो शिंदे थे, जाना इनको मैरिज फंक्शन में था और ये थाने पहुंच जाते हैं, ठीक है। तो थाने जाके कहते हैं, पुलिस वाले ने कहा जी कहिए क्या है। इन्होंने बताया मैं एफआईआर दर्ज लिखवाने आया हूँ, मेरे घर में चोरी हुई है, घर की नौकरानी शांति ने मेरी पत्नी का हार चुरा लिया, ठीक है। अभी इनको कोई क्लियर नहीं हुआ है, वो बता रही महिला कि मतलब मेरे द्वारा ऐसा ये पैसा रखा गया है। ये थाने जाके एफआईआर दर्ज कराते हैं, बताते हैं कि उसने मेरी, और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ये बता रहे हैं, ठीक है, कि मेरी महिला का या मेरी वाइफ का जो हार है इस महिला ने चोरी कर लिया है।
अब उसके बाद आगे की कार्यवाही की बात करें तो शिंदे साहब के कहने पर सब इंस्पेक्टर जो इंस्पेक्टर है वो राव एफआईआर दर्ज कर लेते हैं, ठीक है। वहाँ का जो भी उनके नियरेस्ट थाना रहा होगा, तो आपको पता है कि हम रिपोर्ट कहाँ दर्ज करा सकते हैं, ठीक है। हम सिक्स और सेवन्थ क्लास में सब कुछ समझे हैं, सिक्स क्लास में अच्छे तरीके से कि हम कहाँ पे अपनी रिपोर्ट दर्ज करा सकते हैं और कैसे करा सकते हैं। सो आपको बताना अभी कि आप अपनी रिपोर्ट कहाँ पे दर्ज करा सकते हो, ठीक है, किसी दूसरे इलाके में जाके या कि अपने ही आपका जो इलाका एक डिवाइड होता है वहाँ पे ही करा सकते हैं। तो वो आप लोग, क्योंकि यदि आपने पढ़ा होगा अच्छे तरीके से तो मैंने बहुत अच्छे तरीके से समझाया होगा, समझाया है और आपको याद भी होना चाहिए, ठीक है। तो ये जाके क्या करवाते हैं, एफआईआर दर्ज करवाते हैं और ये दर्ज करते हैं पुलिस जो सब इंस्पेक्टर थे। उसके बाद अब आगे की कार्यवाही की बात करें, शिंदे साहब सब इंस्पेक्टर राव के साथ घर आते हैं, ठीक है। उन्होंने एफआईआर दर्ज कराई और जो कि वहाँ के सब इंस्पेक्टर थे उनके साथ घर आते हैं और घर आके जब इंस्पेक्टर साहब आते हैं और यहाँ पे ये बोल रहे हैं, ठीक है, क्या बोल रहे हैं, अब मैं इस चोरी के बारे में श्री शिंदे और उनकी पत्नी के बयान दर्ज करूँगा, रुपयों के लिफाफे को सील करके सबूत के तौर पर अपने साथ ले जा रहा हूँ और मैं शांति को गिरफ्तार करके थाने ले जा रहा हूँ, ठीक है। यानी अभी शांति शक के दायरे में कोई कंफर्म उसका जुर्म नहीं हुआ कि उसने चोरी की ही है। ये सारा मामला अब आप थोड़ा डिटेल से समझिएगा। ये क्या करते हैं कि मैं शिंदे और वाइफ का भी बयान लूँगा और उसके बाद क्या होगा कि मैं जो पैसा है उसको सबूत के तौर पे ले जाऊँगा और शांति को ही साथ साथ में थाने ले जाऊँगा। उसके बाद आगे होता क्या है कि ये कहती है शांति जो महिला थी उसने कहा कि मेहरबानी करके मुझे थाने मत ले जाइए, मैंने हार नहीं चुराया, यह मेरी मेहनत की कमाई है। वो महिला चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि मेहरबानी करके मुझे थाने मत ले जाइए, मैंने हार की चोरी नहीं की है, ठीक है। लेकिन अब ये भाई बड़े लोग हैं, अब उसकी कौन सुनता है। अब भाई सबको लगा होगा कि गरीब है, चोरी कर ही लेगी। और हमेशा आप देखोगे आपके घर में ही हो, कहीं पे भी हो, सबके दायरे में वही आते हैं, जबकि उनसे ईमानदार सच पूछे तो कोई नहीं होता, ठीक है। यदि एक गरीब व्यक्ति आ, कभी रोटी की चोरी करता है या पैसे की, तो ये समझना चाहिए कि कहीं ना कहीं उसको ज़रूरत थी। कोई चोरी करने के लिए जन्मजात बिल्कुल चोर पैदा नहीं होता है, उसकी मजबूरी उसको ऐसा करने पे मजबूर कर देती है, ठीक है। तो यहाँ पे खैर ये शक के दायरे पे आती है और जबकि ये कह रही कि मैं बेगुनाह हूँ, मेरी कोई गलती नहीं है। अब उसके बाद हम आगे की बात करें, यहाँ पे बताया गया कि शांति का भाई सुशील आता है और सब इंस्पेक्टर राव से विनती करता है कि वह शांति को छोड़ दे, ठीक है। यानी उसका भाई आता है और बोलता है कि आप शांति को छोड़ दीजिए। अब यहाँ पे होता क्या है कि ये बोल रहा है कि मतलब ये पुलिस वाले ने क्या बोला कि उसने सोने का हार चुराया है, तुम अदालत से जमानत का आदेश लेकर आओ। इसने बोला, शांति का भाई जो था, लेकिन मैं वकील की फीस कहाँ से लाऊंगा और उसके पास मतलब उसके लिए कौन जमानती बनेगा, आपने हमारी सारी कमाई तो सील करके अपने पास रख ली है, ठीक है। यानी कि ये लोग जो इकट्ठा करके रखते थे थोड़ा बहुत, तो यहाँ पे क्या हुआ कि इसने क्या कहा, आपको अदालत से पहले जमानत लेके आनी पड़ेगी, उसके बाद हम शांति को छोड़ेंगे। यानी कि आपको अब इसमें समझने वाली बात जो है कि यदि किसी को एक बार गिरफ्तार कर लिया जाता है तो उसमें जब तक हम अदालत से जमानत के कागजात लेके नहीं जाते हैं तब तक उसको नहीं छोड़ा जाता है, ठीक है। चाहे वो पुलिस चौकी में ही उसे बैठाए रहे, लेकिन उसको अपने कस्टडी में रखेंगे। और तो ये लड़का बोलता है, उसका भाई बोलता है कि साहब मेरे पास इतने पैसे कहाँ से आएंगे, मैं कहाँ से पैसा लाऊं, और जो भी हमारी कमाई थी थोड़ा बहुत हमने बचा के रखा था उसको आपने तो सील करके रख लिया है। अब उसके बाद आता है अगले बात करें यहाँ पे आगे की, इसमें होता क्या है कि सब इंस्पेक्टर राव सुशील को भी दो दिन तक हवालात में रखता है। यानी कि उसने ऐसा बोला तो उसको भी दो दिन तक क्या किया जाता है, हवालात में रखा जाता है। उसे सब इंस्पेक्टर राव एवं भाई कांस्टेबल पीटते हैं। यानी कि बात करें, सॉरी कई होगा, तो सब इंस्पेक्टर राव जो था और कई जो कांस्टेबल थे वो क्या करते हैं, उनको पीटते हैं, यानी कि मार करते हैं उनकी, और गलतियाँ मतलब कि गालियाँ देते हैं। वे उस पर दबाव डालते हैं कि वह इल्ज़ाम कबूल कर ले, ठीक है। मैंने आपको कल भी समझाया था कि ऐसा कुछ कंडीशंस बनती है कि ज़बरदस्ती मार मार के मार मार के उनसे कबूल कराया जाता है कि आप गुनाह कबूल करो। उसके बाद होता क्या है कि वह इल्ज़ाम कबूल कर ले। वे उसे यह मानने के लिए कहते हैं कि वह और उसकी बहन शांति घरेलू नौकरों का एक गिरोह चलाते हैं और वह गिरोह घरों के गहनों चोरी मतलब कि गहने चोरी करता है। शिंदे के पड़ोसी से मतलब पड़ोस से गहनों के गायब होने की कुछ और शिकायतें भी आ चुकी थी। जब सुशील बार बार यही कहता रहता है कि वह निर्दोष है और फैक्ट्री में मजदूरी करता है, तो दो दिन बाद पुलिस उसे छोड़ देती है, ठीक है। यानी कि इतना मारपीट करने के बाद सपोज that आप किसी के घर में काम कर रहे हो, ठीक है, और वहाँ पे आप पे कोई ऐसा इल्ज़ाम लगाया जाता है जबकि आपने कभी सोचा भी ना रहा होगा कि हमारे ऊपर ऐसा भी मतलब इल्ज़ाम लगाया जा सकता है, और आपके ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया जाता है। और उस टाइम एक गरीब व्यक्ति के पास अपनी गुनाह ही साबित करने के लिए कुछ भी नहीं होता कि हम बेगुनाह हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे ये लोग अब इनको मारा जा रहा है कि मारने से शायद हो सकता है कि अपना गुनाह कबूल कर ले, लेकिन जब हमने चोरी की नहीं तो हम गुनाह कबूल क्यों करेंगे? चाहे आप हमारे मार मार के जान ही ले लो, लेकिन हमारा जवाब वही रहेगा कि हमने चोरी नहीं की है, ठीक है। और यदि कोई चोर होगा तो वो तो बिल्कुल पकड़ ही जाएगा, और यदि किसी ने नहीं की है तो वो ज़रूर बिल्कुल गुनाह इतना जल्दी तो नहीं कबूल करने वाला, ठीक है। तो जब उसका भाई बार बार कहता रहता है कि साहब मैंने ऐसा नहीं किया, मैं निर्दोष हूँ, मेरी बहन निर्दोष है, तो उसके भाई को दो दिन बाद क्या किया जाता है, छोड़ दिया जाता है। अब उसके आगे की घटना की बात करें, कुछ दिन बाद क्या होता है, अदालत ने एक महीने बाद शांति की जमानत की अर्जी मंजूर कर ली, लेकिन कोई भी बीस हजार रुपये के लिए उसका जमानती बनने को तैयार नहीं था। नतीजन जमानत के बावजूद वह जेल में ही पड़ी रही। वह गहरे सदमे की हालत में है, वह डरी हुई है कि मुकदमे का क्या नतीजा निकलेगा, ठीक है। यानी कि जब हमको कोई पुलिस कस्टडी में लिया जाता है और उसके बाद जमानत होती है, तो जमानत सिर्फ अदालत के आ, मतलब कि जो अदालत का कागजात होता है उसके हिसाब से तो होती है, लेकिन उसमें एक बात और इम्पोर्टेंट होती है, और वो क्या होती है कि हमको एक कोई जमानती चाहिए, ठीक है। यानी कि कोई एक ऐसा व्यक्ति चाहिए जिसका कोई समाज में अस्तित्व हो कि हाँ ये एक भारत का नागरिक है। ऐसा नहीं कि कोई दिवालिया व्यक्ति जाके या कोई पागल व्यक्ति जाके बोलता है कि मैं इसका जमानती हूँ, तो ऐसा नहीं होता। वहाँ पे कोई अच्छा व्यक्ति हो, सामाजिक हो, और सामाजिक भी ना हो बट हाँ ये हो कि थोड़ा बहुत सिंसियर हो, तो वहाँ पे जाके वो क्या कर सकता है, जमानती के तौर में वहाँ पे जमानत में गवाह दे सकता है कि मतलब उनका जमानती बन सकता है, ठीक है। और जब तक कोई जमानती नहीं होगा तब तक हम नहीं छूट पाएंगे। यानी कि हमको अदालत ने दे दिया, वहाँ से मंजूर कर दिया कि भाई आपके जितने भी जमानत के कागजात थे वो अदालत के द्वारा मंजूर कर दिए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे एक हमको गवाह के तौर में पेश करना होता है कि ये हमारे साथ हैं, ये भी मतलब इसमें शामिल हैं, ठीक है। यानी कि ये चाहते हैं या ये देखे हैं, कुछ भी उनको जमानत के रूप में एक व्यक्ति को पेश करना ही पड़ता है। यहाँ पे मेन समझने की बात ये है, कहानी इंटरेस्टिंग है, लेकिन इसमें जो समझाया जा रहा है हमको समझना वो है, ठीक है। अब उसके बाद होता क्या है, मेरा क्या होगा, ये शांति नाम की जो महिला है वो सोच रही है मेरा क्या होगा अब, मैंने तो कुछ गलत नहीं किया, सिर्फ मैडम के शक की वजह से मैं सलाखों के पीछे आ गई हूँ और हम लोगों ने जो पैसा बचाया था क्या वह कभी हमें वापस मिलेगा? मतलब कि ये क्या बोल रही है कि अब मेरा क्या होगा, यानी कि सिर्फ शक के दायरे पे हम सलाखों के आज पीछे हैं, ठीक है। जबकि वो चिल्ला के कह रही कि मैंने ऐसा नहीं किया, मैंने ऐसा नहीं किया, लेकिन वो सलाखों के पीछे जाती है क्योंकि मैडम पैसे वाली थी भाई, उनको कौन बोलने वाला, उनका हार चोरी गया, हो सकता कहीं और हो। अभी आगे की कहानी पढ़ते हैं तो समझ में आएगा। उसके बाद होता क्या कि पुलिस ने मजिस्ट्रेट की अदालत में आरोप पत्र दायर कर दिया और उसके बाद होता क्या है कि मतलब अदालत की ओर से आरोप पत्र और गवाहों के बयानों की एक नकल शांति को दे दी जाती है। शांति अदालत को बताती है कि चोरी के इस झूठे इल्ज़ाम से बचने के लिए उसके पास कोई वकील नहीं है, ठीक है, क्योंकि वकील फ्री में नहीं आते हैं, वकील के लिए अच्छी खासी मोटी रकम लगती है, थोड़ा बहुत नहीं कि सौ दो सौ दे दो, अच्छी खासी रकम देनी पड़ती है। तो वो क्या बता रहे कि हमारे पास कोई वकील नहीं है। मजिस्ट्रेट महोदय शांति की दलील सुनकर अधिवक्ता कमाल राय को सरकारी खर्चे पर बचाव पक्ष का वकील बना देते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे आपको पता होगा कि प्राइवेट वकील भी होते हैं, गवर्नमेंट वकील भी होते हैं। तो जो एक वहाँ पे कमल कमला राय नाम की जो महिला थी तो उनको एडवोकेट थी, तो उनको क्या किया जाता सरकारी खर्चे से, यानी कि सरकार उनका जो भी खर्चा होगा, जो कि फीस होगी वो वहन करेगी और उनको बोलते हैं कि आप शांति के पक्ष में क्या करो, केस लड़ो, ठीक है। उसके बाद आता क्या है कि संविधान के अनुच्छेद 22 के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति को एक वकील के जरिए अपना बचाव करने का मौलिक अधिकार प्राप्त है। संविधान के अनुच्छेद उनतालीस ए में ऐसे नागरिकों को वकील मुहैया कराने की जिम्मेदारी राज्य के ऊपर सौंपी गई है जो गरीबी या किसी और वजह से वकील नहीं रख सकते हैं। अब ये पॉइंट आपको नोट करना है, ठीक है। तो इसको अभी आप लोग नोट करिए। क्या नोट करना है हमको कि संविधान के अनुसार, यानी कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अनुसार आर्टिकल 22 क्या कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति को एक वकील के जरिए अपना बचाव करने का मौलिक अधिकार प्राप्त है, ठीक है, चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो। और आर्टिकल हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 39 ए में भी बात की गई है कि ऐसे नागरिकों को, ये दोनों ही पॉइंट आपको नोट करना है। तो चाहे तो आप वन पॉइंट और टू पॉइंट करके डाल लीजिए कि संविधान के अनुच्छेद 22 के अनुसार क्या होता है, प्रत्येक नागरिक को या प्रत्येक व्यक्ति को एक वकील के जरिए अपना बचाव करने का मौलिक अधिकार प्राप्त है। देन आप सेकंड पॉइंट में लिख देंगे कि संविधान के अनुच्छेद उनतालीस ए में ऐसे नागरिकों को वकील मुहैया कराने की जिम्मेदारी राज्य के ऊपर सौंपी गई है जो गरीबी या किसी और वजह से वकील नहीं रख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। हाँ, हो सकता है कि हम भी एक आप में से बहुत से ऐसे लोग होंगे कि बहुत सी ग-, मतलब गरीब फैमिली से बिलोंग करते होंगे, ठीक है। वहाँ पे यदि नहीं भी करते हैं तो भी हमको जानकारी रखना चाहिए, हमको जानना चाहिए कि यदि ऐसी कभी कंडीशन आ जाती है तो हमारे पास मतलब ये हमारे राज्य सरकार का दायित्व तो है, कर्तव्य है कि वो हमको एक वकील दे, क्योंकि ये हमारा फंडामेंटल राइट है और आर्टिकल 22 में इसकी बात की गई है, ठीक है। तो इसका आर्टिकल ये दोनों ही है, तो इनको याद रखना आपको। और ये जो कंसेप्चुअल है, कंसेप्ट मतलब कि कंसेप्ट वाले ये जो टॉपिक होते हैं तो इनको ये प्री में बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। इसलिए आप लोग इसको लिख लो और ये बहुत very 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 important topic है और इसको याद भी रखना है। अब उसके बाद हम आगे की कहानी पढ़ते हैं। होता क्या है कि ये मेरे मतलब कि अधिवक्ता कमला राय शांति से अदालत में मिलती है। तो उसके बाद जो कमला राय को बनाया जाता है वो क्या करती है, शांति से अदालत में मिलती है। ये मेरे मुकदमे के कागज़ हैं, मेरे मालिकों ने हार चुराने का झूठा आरोप मुझ पर लगाया है, ठीक है। और मुझे, अ, उन्हें शांति के बक्से में दस हज़ार रुपये मिले। उसका भाई बोल रहा है कि उन्हें शांति के बक्से में दस हज़ार रुपये मिले थे। उन्हें लगता है कि उसने हार बेच ही मतलब कि बेच कर ही ये पैसे हासिल किया था, लेकिन यह हम दोनों की बचत का पैसा है। यानी कि वो भाई बहन अपना जो भी मामला था वकील को बताते हैं। देन उसके बाद होता क्या है कि अदालत शांति पर आरोप लगाती है, यानी कि जो अदालत है वो शांति पर आरोप लगाती है कि उसने श्रीमती शिंदे का सोने का हार चुराया है और चोरी के हार को बेचकर शांति को जो दस हज़ार रुपये मिले हैं वे उसके पास पाए गए हैं, ठीक है। अब उसके बाद आगे की बात करें, मैं निर्दोष हूँ और मेरी सुनवाई हो। शांति क्या बोल रही है कि मैं निर्दोष हूँ, मेरी सुनवाई होनी चाहिए। मजिस्ट्रेट के सामने मुकदमा शुरू हो जाता है, ठीक है। मतलब दोनों ही पक्ष के, अ, जो शिंदे, अ, साहब के पक्ष के वकील थे और जो शांति के पक्ष के वकील थे जो कि गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड कराए गए थे, तो दोनों ही पक्ष के वकील आते हैं और क्या हो जाता है, मजिस्ट्रेट के सामने मुकदमा शुरू हो जाता है। अब उसके बाद आगे क्या होता है, सरकारी वकील राज्य की ओर से मुकदमे में हाजिर होता है। वह श्रीमती एवं श्री शिंदे को मुख्य गवाह के रूप में पेश करता है। इसके बाद आगे होता है, तो अब बताएं श्रीमती शिंदे आपका हार किस तरह गायब हुआ। अब ये वकील पूछ रहे हैं कि, अ, मतलब जो शिंदे साहब के वकील हैं कि आप बताएं कि आपका हार किस तरीके से गायब होता है, ठीक है। तो इसने बताया कि मैंने सोने का हार दराज में रखा था। जो वहाँ की शिंदे साहब की, अ, वाइफ थी उन्होंने बताया कि मैं क्या की थी, अ, सोते टाइम दराज में रख दी थी हार को।
शांति ने उसे चुराया है। शांति के अलावा और कोई व्यक्ति मेरे कमरे में नहीं आता है। मिस्टर शिंदे ने मेरे सामने उसके संदूक में मतलब संदूक की तलाशी ली थी। वहाँ लिफाफे में दस हज़ार रुपये देखकर हम तो अचंभे में पड़ गए थे। शांति को यह पैसा मेरा हार बेचकर मिला था, वह चोर है। ठीक है, तो इन्होंने क्या बोला, जो मिसेस शिंदे थी इन्होंने बोला, पूरा अपना बताया कि शांति चोर है, अभी कोई कंफर्म नहीं है, बस ये उसी कॉन्फिडेंस से बोल रहे हैं कि कोई हमारे रूम में जाता नहीं शांति के अलावा, तो उसी ने चोरी की होगी। इसके बाद अधिवक्ता राय श्रीमती शिंदे से जिरह करती हैं और जिरह का मतलब हम लिखवा चुके हैं पहले ही। इसमें क्या होगा कि वो पूछती इसमें, मैं तो मतलब कि ये जो वकील है इनसे पूछती हैं कि तो आप यह कह रही हैं कि आपने शांति को चोरी करते हुए नहीं देखा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए वकील जो होते हैं कैसे केस को फंसाते हैं या पकड़ते हैं, इसने क्या किया और उनके सवाल सवाब जो होते हैं, आप यदि मूवी देखते होंगे वहाँ पे अच्छे तरीके से समझाया जाता है। तो यहाँ पे जो शांति की तरफ से वकील है उन्होंने क्या कहा कि आपके कहने का सीधा मतलब है कि आप सो जाती हैं, आप हार को नहीं देखती, मतलब शांति को चोरी करते हुए नहीं देखा, ना ही आपको शांति के पास चोरी का हार मिला। ठीक है, पैसे मिले हैं, ना तो चोरी का हार मिला, ना आपने शांति को चोरी करते हुए देखा। पिछले तीन साल में जब शांति से आ, मतलब कि जब से शांति आपके घर में काम कर रही है तब से कोई भी चीज़ आपके घर में चोरी हुई है या आपके घर से चोरी हुई है, आप हर महीने उसे एक हज़ार रुपये पगार भी देती रही हैं। ठीक है, तो ये जो वकील हैं वो बता रही हैं कि आपने मतलब तीन साल से वो महिला काम कर रही है, यदि चोरी करने के ही इरादे से आती तो आज को बहुत सारी घर की चीज़ें गायब हो गई होती। तो इसने पूछा क्या आपने उसे चोरी करते हुए देखा, पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन कि जब वो मतलब कि हार जो शांति के पास था, मतलब कि क्या जो शांति ने आपका हार चुराया वो शांति के पास मिला, दूसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन इन्होंने पूछा कि जब वो तीन साल से आपके घर में काम कर रही है तो क्या आपका कोई सामान चोरी गया, कहीं गायब हुआ घर से? तो जबकि इन तीनों में से कुछ नहीं हुआ, जबकि वो एक हज़ार रुपये पर मंथ पगार भी पाती थी। ठीक है, उसके बाद अब हम बात करें तो यहाँ पे क्या होता है, अधिवक्ता राव बचाव पक्ष के गवाह के तौर पर सुशील और उसके मालिक से कुछ सवाल पूछती। सुशील यानी उसका भाई और उसका मालिक जो शिंदे था उनसे सवाल पूछती हैं कि इन दोनों के बयानों के आधार पर सुश्री राय यह साबित कर देती हैं कि शांति के संदूक में मिले दस हजार रुपये सुशील और शांति की कमाई की रकम भी हो सकती है। ठीक है, जैसे इन्होंने शक किया कि दस बेचकर इन्होंने पैसा लाया, तो इन्होंने बताया कि यदि बेचकर पैसा लाती है तो वहाँ पे ये भी कंडीशन बन सकती है कि दोनों की कमाई की ही रकम हो सकती है। जब वो दोनों का बयान लेती हैं तो वो ये सवाल खड़ा करती हैं। अब उसके आगे आता है, जब मुकदमा खत्म होने के नज़दीक पहुँच जाता है तभी सुशील को पता चलता है कि इंस्पेक्टर शर्मा ने युवाओं के एक गिरोह का भंडाफोड़ किया है। इस गिरोह के लोग शिंदे के मोहल्ले में गहनों की चोरी करते हैं। ठीक है, यानी सुशील को क्या पता चलता है कि जो इंस्पेक्टर शर्मा है उन्होंने युवाओं के एक गिरोह का भंडाफोड़ किया है। इस गिरोह के लोग क्या करते थे कि शिंदे के मोहल्ले में, यानी कि आपने अभी हमने पहले पढ़ा ना कि कई केस पहले भी आ चुके थे, ठीक है, तो शक के दायरे में वो इसीलिए बन भी रहे थे क्योंकि पहले भी उनके मोहल्ले के केस आ चुके थे। तो इसमें हुआ क्या कि सुनील को जब पता चलता है कि मतलब कई लड़कों का ये गिरोह चल रहा था और इस गिरोह में मतलब शिंदे के मोहल्ले के गहने चोरी करते थे, श्रीमती शिंदे के बेटे के कुछ दोस्त भी इस गिरोह के सदस्य थे। उनके पास से श्रीमती शिंदे का हार बरामद हो जाता है। सुशील यह बात अधिवक्ता राय को बताता है। अब अधिवक्ता राय बचाव पक्ष के गवाह के तौर पर इंस्पेक्टर शर्मा को अदालत में पेश करती है। ठीक है, यानी कि अब गवाह के तौर पर किसे बुलाया जाता है, इंस्पेक्टर शर्मा को बुलाया जाता है, जो कि इस केस के मतलब जो इस केस को हैंडल करने वाले थे, उनका खुलासा करने वाले थे, उनको बुलाया जाता है। और उसके बाद उनसे भी पूछताछ की जाती है और उनसे क्या पूछा जाता है कि इंस्पेक्टर शर्मा, क्या आप आ, हमें दिखा सकते हैं कि आपने क्या-क्या बरामद किया है? और इन्होंने कहा इंस्पेक्टर शर्मा ने कि जी हाँ, श्रीमती शिंदे ने अपना यह हार पहचान लिया है। हमने लड़कों का एक गिरोह पकड़ा है जिसने यह हार चुराया था। उन लड़कों ने अपना इल्ज़ाम कबूल कर लिया है, यह हार उन्होंने ही चुराया था। ठीक है, तो ये इंस्पेक्टर बता रहे हैं कि मैंने एक लड़कों का गिरोह जो पकड़ा है, वहाँ पे लड़के चोरी करते थे मोहल्ले में और सोने चांदी की चोरी करते थे, सबकी ही चोरी करते थे और उन्होंने अपना गुनाह भी कबूल कर लिया। अब आता क्या है यहाँ पे, मामला क्या होता है, न्यायाधीश महोदय सारे गवाहों के बयान सुनते हैं। इंस्पेक्टर शर्मा का बयान सुनने के बाद अधिवक्ता राय न्यायाधीश के सामने यह दलील करती है, मतलब दलील देती हैं कि अब शांति निर्दोष साबित हो चुकी है, इसलिए उसे बरी कर दिया जाए। ठीक है, यानी कि जो राय थी, मैम थी, वो क्या करती हैं कि अब वो मजिस्ट्रेट के सामने या न्यायाधीश के सामने ये दलील रखती हैं कि शांति पूर्ण रूप से अब निर्दोष साबित हो चुकी है, उसे छोड़ दिया जाए। तो यहाँ पे जज का फैसला क्या आता है, शांति आपको चोरी के इल्ज़ाम से बरी किया जाता है। पुलिस ने जो दस हज़ार रुपये आपके पास से बरामद किए थे उसे भी आपको लौटा दिया जाएगा। मैंने लिखित फैसले में इस बात पर जोर दिया है कि त, तस्तीफ में सब इंस्पेक्टर राव की लापरवाही पर खास तौर से ध्यान दिया जाए, जिसकी वजह से शांति आपको जेल जाना पड़ा था, ठीक है। यानी कि इंस्पेक्टर राव की लापरवाही की वजह से शांति को जेल जाना पड़ा और मिस्टर शिंदे और मिसेस शिंदे की शक की वजह से, क्योंकि उनको पता नहीं था और वो जबकि इतने साल से कोई काम कर रहा है आपके घर में तो थोड़ा बहुत तो भरोसा या ट्रस्ट होना चाहिए आपको, अदरवाइज आप घर पे रखो ही मत कि इसने चोरी कर ले जाएगी, इसको ज़रूरत होती है, सबको ज़रूरत होती है। और बिल्कुल ये सही बात है जो मैंने अभी आपको बताया। और इसमें होता क्या है कि इस घटना के आधार पर आप देख सकते हैं कि।